हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः आप सभी का आपके अपने चैनल Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। और आज का स्टूडेंट जो टॉपिक है वो पायस है। पायस किसे कहते हैं, पायस कितने प्रकार के होते हैं और इनमें डिफरेंस क्या है। देखिए, जल में तेल का पायस और तेल में जल का पायस, दोनों चीज़ों को आज हम अच्छे से समझेंगे। बट पहले आप पायस समझें और इनके प्रकारों को समझें। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। लेकिन वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर देना, दोस्तों के साथ शेयर कर देना और नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन भी प्रेस कर देना। तो सबसे पहले आपको समझना है पायस की परिभाषा। पायस ऐसी कोलाइडी विलयन होते हैं जिनमें परिक्षिप्त प्रवस्था व परिक्षेपण माध्यम दोनों द्रव हैं। दोनों द्रव अमिश्रणीय होते हैं। पायस बनाने के लिए दो अमिश्रणीय द्रव को मिलाकर हिलाया जाता है। अब यहाँ पर स्टूडेंट आपको दो शब्द मिल गए, परिक्षिप्त प्रवस्था और परिक्षेपण माध्यम। इन दोनों शब्दों का अर्थ अलग-अलग है। जैसे आपने एक पदार्थ लिया और वो उस पदार्थ में किसी चीज को मिलाना है, तो जिसमें हमको मिलाना है वो माध्यम हो गया। जिस पदार्थ को हम मिला रहे हैं वो परिक्षिप्त प्रवस्था हो गया। तो जिस पदार्थ को हम मिला रहे हैं स्टूडेंट उसे परिक्षिप्त प्रवस्था कहते हैं। और परिक्षेपण माध्यम क्या है, जिसमें मिला रहे हैं, तो परिक्षेपण माध्यम हो गया। जैसे मैं कह दूं आपके पास पानी है, पानी में आपने तेल डाल दिया, पानी में आपने तेल डाल दिया, तो तेल आपने एक चम्मच डाला, लेकिन पानी था एक लोटा या एक गिलास, तो जिसकी मात्रा अधिक हो गई है ना वो पानी थी, और जिसकी मात्रा कम है वो तेल है। तो हम पानी को माध्यम मानेंगे क्योंकि परिक्षिप्त माध्यम, वो परिक्षेपण माध्यम होगा क्योंकि हम पानी में मिला रहे हैं। और यहाँ पर जो स्टूडेंट आपका तेल है वो परिक्षिप्त प्रवस्था होगा क्योंकि तेल को हम किस में मिला रहे हैं, पानी में मिला रहे हैं। क्लियर? तो इतना तो समझ गए होंगे कि परिक्षिप्त प्रवस्था क्या है जिसे हम मिलाते हैं, परिक्षेपण माध्यम क्या है जिसमें हम मिलाते हैं। तो दोनों चीज यदि द्रव हैं, दोनों चीज यदि द्रव है स्टूडेंट तो पायस कहलाता है। क्योंकि आप कोलाइडी तंत्र के प्रकार पढ़ोगे कि सॉल किसे कहते हैं, एरोसॉल किसे कहते हैं, तो भिन्न भिन्न प्रकार के स्टूडेंट आपने पढ़ा था कि हम द्रव को ठोस में मिला दें, द्रव को गैस में मिला दें, द्रव को द्रव में मिला दें, या ठोस को ठोस में मिला दें, ठोस को द्रव में मिला दें, ठोस को गैस में मिला दें। इस प्रकार से आठ कोलाइडी तंत्र हमने आपको समझाया था, जो कि आप लोगों ने पढ़ा होगा। प्लीज नहीं पढ़े तो प्लेलिस्ट में विजिट कर लेना, आप लोगों को वीडियो मिल जाएगा। ठीक, तो अब यहां पर आपको समझना है कि पायस जो प्रकार होते हैं स्टूडेंट दो प्रकार के होते हैं। पहला पा, पा, पायस है जल में तेल, यानी जल में क्या मिला दें, तेल मिला दें, और दूसरा पायस स्टूडेंट तेल में जल। सिंपल। अब देखिए, जब किसी परिक्षेपण माध्यम जल में तेल की छोटी छोटी कोलाइडी आकार की बूंदें परिक्षिप्त अवस्था में होते हैं तो इस प्रकार के पायस को जल में तेल प्रकार के पायस कहते हैं। अब सिंपल है यार, इसमें कुछ भी नहीं है, जल में तेल पायस मतलब जल में तेल को हमने मिला दिया।
तो आपका जो परिक्षेपण माध्यम वो जल हो गया और परिक्षिप्त प्रवस्था क्या हो गया, तेल हो गया, क्योंकि जल में हमने तेल को मिलाया तो जिसको मिलाते हैं उसे परिक्षिप्त प्रवस्था कहते हैं, जिसमें मिलाते हैं उसे परिक्षेपण माध्यम कहते हैं। तो यहाँ पर जल में मिलाया हमने तो जल परिक्षेपण माध्यम हो गया, तेल को मिलाया परिक्षिप्त प्रवस्था हो गया। स्टूडेंट क्लियर हो गया? तो जल में हमने तेल को मिलाया तो जल आपका परिक्षिप्त परिक्षिप्त प्रवस्था और सॉरी जल परिक्षेपण माध्यम और तेल परिक्षिप्त प्रवस्था हो गया। तो जब हम जल में है ना क्या मिला देते हैं, तेल मिला देते हैं, तो एक प्रकार का पायस हो जाता है। यहाँ पर जल और तेल दोनों द्रव अवस्था में है, ठीक है ना, यहाँ पर दोनों द्रव अवस्था में है, इसलिए पायस बनाते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर कोल्ड क्रीम है ना और दूध। यहाँ पर स्टूडेंट ध्यान रखना आपको कि क्वेश्चन आता है दूध एक क्या है, पायस है। दूध क्या है, पायस है। बिंदी बिंदी आ जाता है, दूध बिंदी बिंदी है तो क्या है स्टूडेंट, पायस है। तो यहाँ पर दूध सबसे इंपॉर्टेंट है और क्रीम, क्रीम भी आ जाता है। क्रीम क्या है स्टूडेंट, तो क्रीम भी क्या है, एक पायस है, ठीक। चलिए अब देखिए तेल में जल, मक्खन जैसे मक्खन है ना, जब जल के छोटी, थोड़ी सी मात्रा को तेल की अधिक मात्रा में प्रक्षिप्त किया जाता है तो इस प्रकार बनने वाला पायस तेल में जल प्रकार का पायस कहलाता है। मतलब स्टूडेंट मक्खन का मतलब ये होता है दही। दही में क्या होता है, पानी बहुत कम होता है और वसा की मात्रा तैलीय पदार्थ जो घी होता है वो अधिक होता है, इसलिए तेल में जल का पायस का उदाहरण है मक्खन, कॉड लीवर ऑयल है ना, ये तैलीय पायस है, है ना, जिसे तेल में तेल क्या कहते हैं, तेल में जल का पायस कहते हैं। कुल मिलाकर के जब जल अधिक हो, सॉरी जल कम हो और तेल अधिक हो, मक्खन में आपने देखा होगा कि उसमें पानी बहुत कम होता है, उसमें वसा का मात्रा ज़्यादा होता है, ठीक है, अर्थात घी का मात्रा वहाँ पे ज़्यादा होता है, तो उसे हम तेल में जल का पायस कहते हैं। अब यहाँ पर थोड़ा सा डायग्राम आप लोग बना लीजिए, ठीक है। डायग्राम क्या है बनाना जरूरी है, क्योंकि डायग्राम के आधार पर स्टूडेंट आपको एग्जाम में नंबर मिलते हैं। दो नंबर क्वेश्चन पूछा जाता है सिंपल सा कि पायस किसे कहते हैं, पायस को प्रकार सहित समझाइए। तो ये तेल में जल का पायस है और इसमें जल में तेल का पायस है, समझाना है, मात्र बनाना है सिंपल तरीके से, ठीक है। तो इस प्रकार से, और पायसीकारक कुछ पदार्थ आप मिला सकते हो। तो ये सिंपल डायग्राम है। तो दो प्रकार कौन कौन से, जल में तेल, मतलब जल में जब हम तेल मिला देते हैं तो जल में तेल प्रकार का पायस बनता है, और तेल में जल का पायस मतलब जब तेल में जल मिला देते हैं। अब स्टूडेंट इनमें थोड़ा बहुत डिफरेंस है जिसको आपको समझना जरूरी है। तो आप लोग स्टूडेंट क्या करें कि एक साइड हेडिंग डालनी जल में तेल का पायस और एक साइड डालनी तेल में जल का पायस। मैं बताते चलता हूं, आपको समझते चलना है।
तो पहला डिफरेंस आपको लिखना है कि जल में तेल में लिखना है कि इस प्रकार के पायस को जल द्वारा तनु किया जा सकता है, क्योंकि जल में तेल मतलब जल की मात्रा अधिक है और अधिक मिला दें तो जो जल में तेल का पायस है, तो इस प्रकार जो पायस है इसको हम जल के माध्यम से क्या कर सकते हैं, तनु कर सकते हैं। तनु कर सकते हैं मतलब विलायक की मात्रा बढ़ा दें, जल की मात्रा बढ़ा दें। जबकि स्टूडेंट तेल में जल का पायस इसको हम जल के माध्यम से तनु नहीं कर सकते, क्योंकि इसमें अधिकता किसकी है, तेल की, तो तेल ही बढ़ाएंगे। जब तेल बढ़ाएंगे तो तनुता कमेगी नहीं, बढ़ेगी, ठीक है ना। तनुता हम इसमें नहीं बढ़ा सकते क्योंकि जल नहीं बढ़ा सकते ना, इसलिए क्योंकि तेल अधिक है, जल की मात्रा कम है। तेल यहाँ पर क्या है, परिक्षिप्त प्रवस्था है और सॉरी परिक्षेपण माध्यम है, और जल क्या है, परिक्षिप्त प्रवस्था है। इसलिए पहला डिफरेंस यही है कि जल में तेल वाले पायस को स्टूडेंट हम क्या कर सकते हैं, जल की सहायता से तनु कर सकते हैं, जबकि दूसरे वाले को नहीं कर सकते। दूसरा डिफरेंस है कि जब तेल में, यहाँ पर देख लीजिए, जब तेल में विलेय रंजक को मिलाते हैं तो रंगीन बूंदें बनती है। जैसे यहाँ पे जल में तेल है तो इसी तेल के साथ हम रंगीन रंजक मिला दें, रंगीन रंजक जो कि कलर बनाते हैं, तो ये रंगीन बूंद के रूप में बन जाती है तेल। जबकि स्टूडेंट यहाँ पर जो तेल है इसमें यदि हम रंजक मिला दें, विलेय रंजक को मिलाने पर रंगीन बूंदें नहीं बनती। तीसरा डिफरेंस है कि जो पहला है जल में तेल पायस है स्टूडेंट, जो जल में तेल पायस है इसकी श्यानता कम होती है किंतु चालकता अधिक होती है। जल में तेल वाले पायस की श्यानता क्या होती है, कम होती है किंतु चालकता अधिक होती है। श्यानता का मतलब होता है स्टूडेंट गाढ़ापन, श्यानता का मतलब गाढ़ापन, जैसे शहद ज़्यादा श्यान गुण का होता है क्योंकि उस पर गाढ़ापन ज़्यादा होता है। जबकि तेल में जल के पायस में आपको लिखना है कि इसकी श्यानता अधिक होती है, इसकी श्यानता अधिक होती है किंतु चालकता बहुत कम होती है। तीन अंतर डिफरेंस क्लियर हो गया। चौथा आपको लिख लेना है जल में तेल वाले में कि इस प्रकार पायस जल की सतह पर फैलाया जा सकता है। ये जो आपका जल में तेल, क्योंकि जल में जब अपन तेल मिलाते हैं स्टूडेंट तो हल्का ऊपर एक परत बन जाता है, जैसे तैली तैली पदार्थ बना हुआ, क्योंकि तेल है ना ऊपर क्या है कि हल्का सा तैरने लगता है, तो जल के सतह पर हम जल में तेल पायस को फैला सकते हैं। जबकि स्टूडेंट ये जो पायस है इनको हम जल की सतह पर नहीं फैला फैला सकते। तो इस प्रकार से चार डिफरेंस कंप्लीट। तो पहला क्या है स्टूडेंट कि पहले वाले को यहाँ पे जल में तेल यानी इसे हम जल के द्वारा तनु कर सकते हैं, जबकि इसे जल के द्वारा तनु नहीं कर सकते। दूसरा था इसमें विलेय रंजक मिलाने से रंगीन बूंदे बनता है, जबकि इनमें विलेय रंजक मिलाने से रंगीन बूंदे नहीं बनता। जल में तेल में लिखना है आपको, इसमें जो श्यानता है कम होती है किंतु चालकता अधिक होती है। इसके विपरीत इसमें श्यानता अधिक होती है किंतु चालकता कम होती है। चौथा है आपका इस प्रकार के पायस जल की सतह पर फैलाए जा सकते हैं, जबकि ये ये पाया, जो पायस होते हैं जल की सतह पर नहीं फैलाए जा सकते। तो आशा करता हूँ स्टूडेंट अब इसको आपको समझ में पूरी तरह से समझ लिए होंगे और इसको अच्छे से आप लोग नोट्स बना लेना। इससे ऑब्जेक्टिव पूछा जाता है कि दूध एक बिंदी बिंदी है तो पायस है, तो इसे आप लोग अच्छे से बिल्कुल याद ही कर लेना। और मक्खन क्या है, ये भी एक प्रकार का पायस है। तो पायस में परिच्छेद प्रवस्था परिक्षेपण माध्यम दोनों द्रव अवस्था में होते हैं। ठीक है स्टूडेंट, तो अच्छे से तैयार कर लेना। चलते हैं, आशा करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आई होगी और पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर देना, दोस्तों के साथ शेयर कर देना, नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन भी प्रेस कर लेना। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।